असलाम अलेकुम फ्रेंज आज मैं बनाओंगी मुंबई का फेमस मावा पालुदा इसमें मैंने दो चम्मस सब्जा ली हूँ इसमें मैं पानी डाल कर भिगा दूँगी फालुदा बनाने के लिए सबसे पहले हम दूद उबाल लेंगे मैंने एक लिटर दूद ली हूँ इदमें उबाल आ चुका है अब मैं इसमें डालूँगी पीसे हुए बदाम ये दो इस्पुन बदाम है बदाम पाउडर अब मैं इसमें डालूँगी चार चम्मल शक्कर रूबजा भी मिठा होता है इसके लिए हम शक्कर जादा नहीं डालेंगे दूद के हिसाब से हमें शक्कर डालना है अब हमें चम्मच चलाते रहना है ताकि नीचे डाल न लगे दूद गाड़ा हो चुका है हमें जादा गाड़ा नहीं करना है दूद किसी तरह रखना है अब हम इसे गैस पे से उतार लेंगे दूद को मैंने रूम टेंपरेचर पे ठंडा होने के लिए रखी थी अब मैं इसे फ्रीज में रखूंगे दो तिन घंटे के लिए अब हम बनाएंगे फालूदे की सेवई सेवई बनाना बहुती आसान है इसके लिए हमें चाहिए चार चमच पॉन फ्लार आटा एक चमच शक्कर अभी इसमें मैं आदा गिलास पानी डालूँगी और इसे मिक्स कर लूँगी अब इसे गैस पे रखकर हम पकाएंगे हमें इसे हिलाते ही रेना है ताकि नीचे लगे नहीं यह आइस्ता आइस्ता गाड़ा हो जाएगा यह देखिए यह अभी गाड़ा हो गया है अब इसे थोड़ा ही पकाना है हमें इसमें जो सफेद रंग दिख रहा है वो खतम होने तक पकाना है अब यह हो चुका है अब हम इसे निकाल लेंगे हमें ऐसा साचा चाहिए जिससे हम चकली बनाते हैं उस साचे में हमें इसे डालना है अब मैंने इसमें भर दी हूँ इसी हमें जाली चाहिए बारी इस जाली को हम इसमें ऐसे लगाकर इसका धकन लगा देंगे सेवई को मैं इस बरफ के पानी में डालूंगी अब हम इसमें इस तरीके से डालेंगे ऐसे गोल घुमाना है हमें इसके लिए हमें पानी ठंडा ही चाहिए एकदम बरफ वाला पानी चाहिए नहीं तो यह नई बनेगा सेवई को हमें 5-10 मिनिट के लिए ऐसे ही छोड़ना है हाथ बिलकुल नहीं लगाना है 10 मिनिट बाद सेवई हमारी तयार हो चुकी है यह देखिए माशाला ऐसे ही सेवई हमें चाहिए था सबसे पहले ग्लास में मैं डालूँगी रूवजा आप डालूँगी एक चमर्च सब्जा अब इसमें डालूँगी सेवई अब इसमें डालूँगी यह फ्रीज में रखी ती जी मने दूर वो डालूँगी अभी इसमें मैं डालूँगी वैनिला आइसक्रीम आप अपने पसंद से कोई भी आइसक्रीम डाल सकते हैं अभी इसमें डालूँगी में मावा अब उपर से थोड़ा रूपजा डालूँगी अब काजू के तुकडे मावा फालूदा तैयार हो चुका है वीडियो पसंद आये तो शेर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंड में जरूर बताना मावा फालूदा कैसे लगा अलागा पीज